परिशन में दो चात्र गुटों में जम कर माट पीट कई थानों की पहुचे फोर्स वरानसी के मात्मा गांदी काशी विद्या पीट में मंगलवार की रात चात्रों के दो गुट बिढ़ गये बचाओं में पी ऐसी जवानों ने लाठी लेकर दोडाया चात्र रात में टहल रहे थे तबी किसी बात पर उनकी बहस हो गई एक पक्ष ने आरोप लगाया है कि दूसरे गुट ने होस्टल तक ख़डेडा किसी तरह वो भाग कर आचारे नरेंद्र देओ चात्रावास पहुचे वहाँ पर साथियों और स्टाफ को घटना के बारे में बताया चात्रों को पीटे जाने से आने साथियों ने भी नाराजगी जताई और सूचना पाकर चौकी पुलिस भी मौके पर पहुची वहीं छात्रों की भीड भी जमा है, पुलिस ने दोनों गुटों पर आवागमन बंद कर दिया है, वहीं छात्र कारवाई की जित पर अड़े हैं, काशे विद्या पीट में कैथानों का फोर्स बुलाया गया है प्रोफेसर बोरी मामले की जाच हो रही है प्रोफेसर अमिता सिंग ने बताया, थोड़ी देर पहले मुझे गाड सुपरवाईजर का फोन आया है, उन्होंने बताया कि कुछ छात्रों में मारपीट हो रही है मैंने कहा कि जाकर मौके पर देखिए कि छात्रों के बीच क्या भीवाद है, किस वज़ा से मारपीट हुई है तब तक कई छात्रों के मेरे पास फोन आ गए, मैं गाड़ी से तुरंट मौके पर पहुची चात्र पीसी के पास मदद मांगने आये थे, पीसी हमारे परिस्तर में ही आवासित है चात्रों का कहना है कि उन्हें से एक दो लोग बाहरी थे, फिलहाल जाच चल रही है देखिए थोड़ा दिर पहले मुझे फोन आया हमारे गाड़ सुपरवाइजर जो है कि कुछ चात्रों में मार पीठ हुए हो रही है मैंने उन्हें कहा कि जाके मौके पर देखिए कि चात्रों का आपसी बीबाद है क्या है, सद का बाद बीबाद हो रहा है कि मार पीठ हो रही है, हाथ से हो रही है, कैसे हो रही है पिर हमको तुरंट सुचना दीजिये हमें लगता है कि सुप्रवाइजर के फarta के दो मिनट बाद हमाद बाद बाद सहात्रों का फ़ोन की कुछ बाद की किस बाद चास्तरों प्रकार के हुए को बाद फिर कर्मका करें 8-10 बादा हम 45 नहीं है है कि मैडम आप आईये आप आईये मैं तुरंत गाड़ी तो हमारी नहीं आप आई थी मैं पारिसर में ही रहती हूं टीचर सावास में मैं पैदल ही आई आधा रास्ते तक आई थी तब तक मुझे मेरी गाड़ी मिल गई हैं तो पता चला कि छात्रों पीसी के बीच में थोई मार्क की ठुई है अब आगे में में माड़ी थी प्यात्र में पास मतल खत्त माउने आए थी आप पता चला कि शात्र की बच्रे कहरे ले एक दो बाहरी भी है और अब तो जाच चल रही है झाल में.